हेलो दोस्तों मैं हूं कृष्ण और मैं आज आपके लिए और निए केमिश्ट्री में पहला लाइक चले के आया हूँ जिसके हम इंडर बारे में बात करेंगी और में आपको ट्रिक के जरी बताऊं को समझामगा कि आप कैसे इसी वे में इंडर्किव एक्ट को याद रख सकत जो भी बॉनड में आप लोगों को प्रॉपर्टी बता है, तो सबसे पहली बात है पर्मानेट्ट टीफेक्ट है, यानि एक बार अगर हो गया तो हो गया यह नहीं यह temporary ऐसे नहीं रहेगा आप लोगों का रेजनिस फैक्ट की तरह है temporary effect नहीं है इस यह परमानेंट effect important point है second point है due to electronegativity difference यह आपका electronegativity difference की बज़े से होता है third point its effect decrease with distance यह बहुत important point है आप लोगों का यहांसे example से देखिए यह आपका distance जैसे जैसे vary हो रही है तो यह कैसा होता जा रहा है कम होता जा रहा है its effect decrease with distance and become negligible after third carbon carbon और यह third carbon के बाद इसका effect रहता हो कैसा हो जाता है negligible हो जाता है वह आप यहांसे देख सकते हो देखो फर्स्ट carbon और यह आपका second carbon carbon तो third carbon के बाद इसका effect कैसा हो गया नेगली जिभल हो गया तो यह point important है इसको आप इसको इसको बेसे strength बेसे strength जब चेक करते हो तो उस time पर आप लोगों के बहुत ज्यादा फायदे मंद रहेगा यह वाला point आप लोगों को याद रखना है अगला point क्या है अगला point always in sigma bond only यह हम लोग पहले discuss कर चुगे केबल sigma bond में होता है not in pi bond प्लस आइफेक्ट को हम पहले study करते हैं मैं इसको आपको टेबल के जरिये बताऊंगा कैसे आप इसको याद कर रख सकते हो तो देखिए मैं मैंनस i effect के बारे मताता हूं group which withdraw electrons यानि कि जो group जो आपके group किसी भी आप लोगों ने देखे होंगे के ऐसे c single one c single one c आप लोगों है no two है तो यह वाला जो group है यह यहां से क्या करेगा electrons को अगर withdraw कर रहा है अगर minus i को यह से याद रखें जो electron लेगा यानि जो electron क्या गारा खींच राया है तो उस group को क्या बोल देंगे अपन माइनस i group अब इसको एक series है यह बहुत सारे group रहेंगों यह से तो आप लोगों को वह series याद रखनी होती है तो वह series को कैसे याद रखेंगे वह एक main region रह अहली हाइड की टो अहली हाइड एसे हैलोजन फ्लोविंग क्रोविंग ब्रोमिन आयोडीन ओर आपका एल्कोहल और फिर फिर एस्पी कारवन फिर बैंजी फिर एस्पी टू कारवन और फिर आपका hydrogen तो आपको यह ट्रिक याद कैसे रखनी है मैं आप लोगों को यह पता ह आपको हल एस्पी एन एच टू बेंजीन के साथ एस्पी टू को hydrogen दिया यानि यहiben दशन से यह एक कार में वैठी है और उसने हैलोजन और अल्कोहल उसके पास एलोजन और अल्कोहल था उसने उसको एस्पी कोई एस्पी बंदा है अपना एस्पी एक आदमी है एन एच को हाइड्रोजन दे दिया हेलोजन और अलकॉल के साथ साइना एक लड़की है जिसने कार में बैठ का टसन से SP2 NH2 और बेंजीन बंदों के साथ यानि यह आपके लड़के हैं या कोई आदमी है उन्होंने SP2 जो इनका दोस्त है उसको हाइड्रोजन दे दिया अब देखिए आप लोगों को यह ट्रिक तो एक दो बार आप लोग पढ़ोगे तो ऐसी याद हो जाएगी अब देखिए इसको में कैसे इसको इससे आप लोगों को यह इस से याद रखना है अब उसके बाद है आप लोगों का टसन से अब देखिए टसन के बाद आपको नैट्रोजन याद रखना है लेकिन से ए Jagernatifs एक का मतलब अल्डिहायड कार का मतलब कैसे हेलोजन हेलोजन आ गय आपके सारे ऊार और 熊ते हो जाएगा आप को मोदे है सिफ्म का मतला कंदा नहीच फम में इसको पर में सब्सक्राइज में एनच टू नहेच टू आ गया बेंजी बेंजीन ही के साथ के ऐसे लिखाए साथ ऐसे ही अपना SP2 SP2 का मतलब देखिए आप SP2 कार्मन आ गया और हाइड्रोजन दिया मतलब हाइड्रोजन आ गया इस फैसर में आप लोग इस ट्रिक को याद रख सकते हो चलिए आप आगे बात करते हैं ट्रिक को याद रखोगे देखिए अब ये बताता हम आप लोगको तो यह दिखोगे ओ यजैसे आपने दोस्ते हो लो जाम लेंगेहीं सब्सक्राइब करें चार धिन तोस्तथ अके स्यांतर है क उसने अव्याहे हैं सफिर भेजल है गर ज़ल नहों पत्ती टेशें हैं तो यह तो यह आपका वन डिगरी और यह तो चार कारवन हो गए तीन कारवन मतलब इसमें दो कारवन यह रहा आपना अब एक कारवन ना यह रहा कारवन आगया उससे चार तीन दोट से याद रहेगा आप लोगों को कारवन के लिए विजुगा है अब डूड़े का मतलब किसके लिए हैं का मतलब हैं अगर इस तरह से आप प्लस है माइनस है को याद रख सकते हो मैं आगे वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें प्लस है माइ वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक तो बनता ही है वाई थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो आगे मिलते हैं